ठंडे ठंडे मौसम में आज कुछ अलग खाने का मन कर रहा है, कुछ गरम करम खाने का मन कर रहा है, तो उसके लिए हमने बनाया है ये गर्मा करम छिलके वाली मूंग दाल से खिचडी, दही, टमाटर की सबची, पत्ता गोवी की सबची और बैंगन इन सबका कॉंबिनेशन बहुती अच्छा लगता है, बहुती यूनिक लगता है, आप इसे इस तरह बनाएं और गरम-गरम सर्व करें, ये खाने में बहुती स्वादिश्ट लगते हैं उसके लिए सबसे पहले एक कढ़ाई में तीन से चार बड़ा चमच तेल का लेंगे, तेल को हलका गर्म होने देंगे, तेल गर्म होने पे इसमें आधा छोटा चमच, जीरा, दो तेज पत्ता, दो से तीन सूखी वी लालूरुष, इसे डालेंगे, और मिडियों फ्लेम में सीखने देंगे, जीरा सीख जाने पे, अब इसमें हम दो इस तरह आलू को बड़े-बड़े टुपड़ों में काटके डालेंगे, और इसे सलाकत, धटके मिडियों फ्लेम में थोड़ा सीखने देंगे, आलू सीख रहा है, इक जार में हम, एक इंच का तुपड़ा अध्र का एक हरीवेर चात अपने वाबलों सा डाले aja, और एक छोटा चमच जीरा, इन सब को डालके बारिक पेश्ट बना लेंगे, जरद पड़े तो ठोड़ा सा पानी डालेगे इसमें हमने दो चमच पानी डालकर इस तरह बेलकुल बारिक पेश बना लिया है हालू खाफ को हो चुके है अब इसमें हम ये पीसावा पेश दालेंगे फ्लेम को मिद्यम में ही रखेंगे इसे एक से दो बार इस तरह चला ले और इसमें आधा छोटा चमच लालमेश पाउडर, आधा छोटा चमच भल्दी पाउडर, एक छोटा चमच धनिया इन जब को डालकरी मिला लेंगे एक से दो छोटा चमच पानी का डालेंगे और मिद्यम फ्लेम में मसालों को अच्छी से शिकने जेंगे पानी हम इसलिए डालते हैं ताकि मसाला जले नहीं और इसमें एक अच्छा टेस्ट है देखें मसाला अच्छी तरह से सीख चुपा है यह तेल छोन चुपा है अब इसमें हम दो मिडियम साइज के टमाटर को इस तरह काटके डालेंगे इसे भी एक से दो मेंट के लिए सेख लेंगे अब इसमें स्वादा मेंसा नमक डालेंगे पत्ता गोवी का भी नमक डाल दें एक छोटा चन्ना सुनी डालेंगे उन डालके निकालेंगे अब इसमें एक मीडियम साइज का पत्तागोवी को इस तरह काठके हम डाल देंगे पध़ू से डालके ये दो दो must चलाते हुए अची तरह से मिलाने तरा मिला के अब इससे हर कर मीडियम में जब तक यह अच्छी तरह से कुप ना हो जाएं, सौप ना हो जाएं, तब तक इसे हम पकने देंगे और बीज-बीज में चलाते रहेंगे पत्ता को भी बन रहा है, इतनी देर हम टमाटर की सबजी की तयारी कर लेते हैं उसके लिए हमने सबसे पहले 5 टमाटर को आधी टुकड़ों में काट कर, प्रेसर कुकर में 1 सीटी हाई फ्लेम पे और 2 सीटी लो फ्लेम पे 1 फोर्थ कप पानी डाल कर बोईल कर लिया है और इसे निकाल के हम अच्छी तरह से थंडाउने देंगे एक साइड हमने 2 हरी मिर्स, आधु इंच का टुकड़ा अधरक का, 10 से 15 किस्मिस, थोड़े से आम पापड़े को इस तरह बड़े बड़े टुकड़ों में काट लिया है चार छुहारा को हमने पानी में उबालकर छोड़ दिया था यह अच्छी तरह से भीग चुके है इन्हें हम काट लेंगे, ऊपर से निकाल ले, बीच को अलग करे और इसे इस तरह बड़े बड़े तुकड़ों में काट ले referencing श्वारा को इस तरह काटकर तियार कर ले इस तरह श्वारा को काटने पत्ता हुविझविझेश बश में चलाते रहें तमाटर खंदा होने पे अब हम इस तरह छिल्कों को निकाल के अलग्रण द्यूस्ट सारे छीटों को निकालके नियम अच्छी पाँ से मैस कर लेंगे इस तरह मैस करके अभम फिर से एक और कठाई में दो से तीन बड़ा चमर्श तेल का गर्म करेंगे तेल गर्म होने पे अब इसमें हम पच्छपोरण का छोखन डालेंगे जिसमें की सौप, जीरा, राई, काला जीरा और मेथि मिलाई जाती है पच्छपोरण को हम अच्छी तरह से सिखने देंगे अब इसमें हम 1-2 हरी मेर्ज इस तरह बड़े बड़े टुकड में कटीवी डालेंगे आधा यूज का अज़डर का तुकडा इस तरह कटीवी डालेंगे परोडल को पछेक के ऑधा चमाच लाल मेज पावडर। जब सब्सब्सक्स स्वाइब करें जब मसाला तेल छोड़ दे और फिर इसमें ये सारे समाता को हम डाल देंगे इसे डाल के मिला लेंगे अब इसमें हम 14 पिसमेज आम पपड़ा सब डाल देंगे आधा छोड़ा चमच काला नमद और नमद स्वादल स्वाद दालेंगे इनमें डालके मीडियम फ्लेम में इसे अच्छी तरह से सिखने देंगे पत्ता जोबी को बीच पिछ में चलाते रहें और तमाटर को भी बीच में चलाते रहें जब तमाटर बोयलोना स्टार्ट हो जाए तब इसमें हम एक चौथाईक का बूल डालेंगे बूल को बारिक टा अब फिर शे इसे हम छोड़ी देर बोयल देंगे एक साइड हमारा पत्ता जोबी भी हो रहा है और एक साइड टमाटर भी बोयल हो रहा है हमारा टमाटर भी तयार हो चुका है गैस को बंद करें होट पत्ता जोबी भी रेडी है अब इस गैस को भी बंद करें दोनों सबज अब हम दही तयार करेंगे, आप सोच रहेंगे, दही भी कैसे तयार किया जाता है, उसके लिए हमने दही को 10 मिट पहले इस तरह चली में डाल कर छोड़ दिया था, इसमें जो यह एकस्स पानी होता है, इसे निकाल दिया, बहुत ज़्यादा पानी निकाले, बस थोड़ा ही अब इसे हम एक बावल में इस तरह चान कर निकाल लेंगे, अब इसमें हम स्वादा नुसार नमक, आदा छोटा चमच काला नमक, आदा छोटा चमच सेकवा जीरा, इन सब को डाल के अच्छी तरह से मिला लेंगे, एक छोटा चमच पीसीवी चीनी, उसे भी डाल के जड़का के लिए हम एक छोटा चमच तेल को गर्मोने देंगे, आधा छोटा चमच छोटी वाली राई डालेंगे, एक पारीक कटा हुआ हरमेश डालेंगे, और कुछ करी पत्ते डालेंगे, इने दाल के त्वाच शेक लेंगे, प्रेल को लोटू मेडियम रखें, इस तर जाने पर अब गैस को बंद करेंगे, और आधा छोटा चमच लालमेश डालके इसमें मिला देंगे, गैस को बंद करकर लालमेश डालेंगे, अब इस छोकर को हम दही में डालकर मिला देंगे, यह हमारी दही भी तयार है, अब हम फिर से एक कड़ाई लेंगे, उसमें हम इस तरह की होती है, इसे डालेंगे, और आधा कपी हम चावल लेंगे, हमने आधा कप डाल लिया है, तो आधा कप चावल लेंगे, अब इन दोनों को हम मीडियम फ्लेम में लगातार चलाते वे थोड़ा सेख लेंगे, बहुत जादा कलर नहीं चेंज करना है, चावल हलके से इसे लगातार चलाते वे सेख लेंगे, और मीडियम फ्लेम में सेख लेंगे, अब इन दाल चावल को हम एक प्रैसर कूकर में डालेंगे, उसमें स्वादा नुसार नमक डालेंगे, आधा चोटा चमच हल्डी पाउडर डालेंगे, डाल और चावल दोनों मिलाकर एक कटोरी है, तो इसमें हम चार कटोरी पानी डालेंगे, अब इसे बन करेंगे, और हाई फ्लेम पे एक सीटी और मेडियम फ्लेम पे एक सीटी आने तक इने बॉयल होने देंगे, खिजडी बन रही है, इतनी दर हम बैंगन के तियारी करेंगे, उसके लिए हम यह तीन बैंगन लेंगे, यह लंबे वाले बैंगन हैं, इसे हम बीज से इस तरह काट के लंबा लंबा तीन हिस्सा कर लेंगे बहुत ज्यादा पतला भी नहीं करना है और बहुत ज्यादा मोटा भी नहीं करना है और फिर इसे बीज से इस तरह काट लेंगे इस तरह तीनों बैंगन को तयार कर ले अब इस पे थोड़ा नमा और अच्छे तरह से सारे बैंगन में लगा लें पांच मीट के लिए इससे इसी तरह छोड़ दें बैंगन अच्छे तरह से पानी छोड़ चुका है अब हम एक दवा गर्म करेंगे उसमें तेल डालेंगे तेल कर्ब होने पे उसमें आदा छोटा चमच राई का डालेंगे राई को तड़कने देंगे अब इसमें हम सारे बैगन को अरेज़ कर देंगे बैगन को डालके तेल को हम उस्थर चारव अच्छे से पहला देंगे प्लेम को मीडियम में रखतेंगे और धबके एक साइड से इन्हें सिखने देंगे एक साइड थोड़ा सेखने के बाद अब हम इन्हीं पलतेंगे एक एक करके सब को पलट दें और फीज़ते थोड़ा तेल डालेंगे चारव और इस साइड भी धबक कर सिखने देंगे खिचडी में भी एक सीटी हाई फ्लेम पे और एक सीटी मीडियम फ्लेम में लग चुकी है अब ग्यास को बंद कर दिया है अब कुकर को पूरी तरह से थंडा होने देंगे अब हम कवर को हटाएंगे और दोनों और से उलट सर्फ कर देवे लाल और शॉक्ट होने तरह इने सेख लेंगे बैंगन तयार है दोनों और से यह अच्छे से सीख चुका है अब हम ग्यास को बंद करेंगे उपर से थोड़ा लाल मिश पाउडर और थोड़ा चाट मसाला प्रिंकल करेंगे बैंगन भी तयार है खिचडी भी अच्छी तरह से सीज़ चुकी है अब हम फिर से एक चमच लेंगे उसमें चार बड़ा चमच घी को गर्म करेंगे घी गर्म हो रहा है इतने दिर हम इसमें कुछ दाने मेथी के डालेंगे और आधा छोटा चमच हींक डालेंगे मेथी को थोड़ा सिखने देंगे अब हम गैस को बंद करेंगे और इस छोकन को इसमें मिलाएंगे हींग और मेठी देने से खिच्डी खाने से गैस नहीं होती है किसी किसी को खिच्डी से गैस होती है पर इस तरह अगर हम छोकन मेठी और हींग डाल देंगे तो खिच्डी किसी को गैस नहीं करेगी देखिए ये हमारी खिचडी भी तयार है गर्मा गर्म हमारी गर्मा गर्म खिचडी, दही, टमाटर की सबची, पत्ता को भी की सबची और बैंगन तयार है इन्हें इस तरह बना कर खाएं और सब को खिलाएं ये खाने में बहुती स्वाधिश लगते हैं